Hello and welcome back दोस्तों, I hope कि आप सभी बहुत खुश और स्वस्थ होंगे। दोस्तों बड़ी अपडेट यह है कि आज department of social justice and empowerment ने PM DAKSH योजना का नोटिफिकेशन निकाल दिया है नई ट्रेनिंग के लिए, जिसके अकॉर्डिंग 13 जुलाई यानी कि आज से इस योजना में कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट मेंशन नहीं है, साल के किसी भी मंथ में आप अप्लाई कर सकते हैं। इस योजना में कुछ दिनों से कुछ महीनों तक के स्किल ट्रेनिंग और कोर्सेज करवाए जाते हैं दोस्तों, जिनके कंप्लीट होने के बाद सर्टिफिकेट भी दिया जाता है और ट्रेनिंग के बाद 100% जॉब मिलती है होम केयर या ओल्ड एज होम या वेलफेयर एसोसिएशन में, और ये आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। साथ ही स्टाइफंड भी दिया जाता है, जिसकी डिटेल वीडियो में है कंप्लीट। 18 से 45 साल के एज के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और किसी भी क्वालिफिकेशन के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर डाटा एंट्री से लेकर ऑटोकेड के कोर्सेज और ब्यूटी थेरेपिस्ट से लेकर के टेक्नीशियन के ट्रेनिंग या कोर्सेज मिल सकते हैं। काफी सारे कोर्सेज हैं जो आप करना चाहते हैं, जो आप कमेंट करते थे, वो सारे के सारे कोर्सेज या ट्रेनिंग आपको मिल जाएंगे। और इस तरह के चार अलग-अलग सेक्शन में करीब 100 से ज्यादा चॉइस ऑफ ट्रेनिंग और कोर्सेज अवेलेबल हैं। आपको अपनी एजुकेशन के अकॉर्डिंग ढूंढना है कोर्स जो आप करना चाहते हैं दोस्तों, और फिर आपके शहर या गांव या जिले से स्किल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड से ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। इनमें कुछ कैटेगरी या कुछ पर्टिकुलर काम से रिलेटेड कैंडिडेट या फैमिली मेंबर अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही गर्ल्स, बॉयज या किसी भी जेंडर के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखिए because आपको हर एक डिटेल वीडियो में ही मिल जाएगी, कंप्लीट डिटेल मिलेगी, तो स्किप मत कीजिएगा। तो आइए जरूरी डिटेल और अप्लाई का प्रोसेस देख लेते हैं। आइए सीखना शुरू करते हैं। दोस्तों आप क्रोम पर सर्च कीजिए PM DAKSH, इससे आपको यह लिंक मिलेगी, इस लिंक पर क्लिक कर दीजिए। अब आप PM DAKSH योजना के पेज पर हैं, जहां पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि PM DAKSH किन किन ऑर्गेनाइजेशन से एफिलिएटेड है और किस मिनिस्ट्री के अंडर में वर्क कर रहा है। PM DAKSH से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए आप इस टोल फ्री नंबर पर सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक कॉल भी कर सकते हैं। अबाउट PM DAKSH योजना पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको PM DAKSH से रिलेटेड सारी डिटेल मिल जाएगी। जैसे PM DAKSH योजना का मतलब है प्रधानमंत्री दक्षता और कुशलता संपन्न हितग्राही योजना, जो कि एक नेशनल एक्शन प्लान है एससी, ओबीसी, ईबीसी, डीएनटी और वर्कर्स जो कि वेस्ट पिक करते हैं उनके लिए। नीचे ऑब्जेक्टिव दिया है PM DAKSH योजना का, और आपको और नीचे स्क्रॉल करने पर स्किल प्रोग्राम मिल जाएंगे जिनके चार टाइप हैं। पहला है अप स्किलिंग और री स्किलिंग, जो कि 32 से 80 घंटों का प्रोग्राम रहेगा। सेकंड जो कि बी है शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग, ये करीब 200 से 600 घंटे का 6 महीने का प्रोग्राम रहेगा। इसके बाद एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, ये करीब 80 से 90 घंटों का प्रोग्राम है, और लॉन्ग टर्म कोर्सेज 5 महीनों से 1 साल के बीच का प्रोग्राम रहेगा। नीचे आपको की फीचर्स मिल जाएंगे इस स्कीम के, जैसे ये फ्री कोचिंग है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग है, 100% गवर्नमेंट के द्वारा दी जा रही है। स्टाइफंड एक हजार रुपए से पंद्रह सौ रुपए तक मिलेगा इस ट्रेनिंग में, शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग और लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग में, जो कि अस्सी परसेंट अटेंडेंस के बाद मिलेगा और वेज कंपनसेशन थ्री थाउजेंड मिलेगा। इसके साथ ही ट्रेनिंग को सर्टिफिकेशन भी मिलेगा और ट्रेनिंग के बाद प्लेसमेंट और असेसमेंट की फैसिलिटी भी मिलेगी, यानी कि ट्रेनिंग को प्लेसमेंट गारंटीड यहाँ पर मिलेगा ट्रेनिंग के बाद। ऊपर स्क्रॉल करने पर आपको मेनू बार में एलिजिबिलिटी का ऑप्शन भी मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करने पर आप देख पाएंगे टारगेट ग्रुप और एलिजिबिलिटी। यहाँ पर अठारह से पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जो कि एससी कास्ट से बिलोंग करते हो, ओबीसी से बिलोंग करते हो, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास से बिलोंग करते हो, डीएनटी, टीजी कम्युनिटी और वेस्ट पिकिंग के सफाई कर्मचारी भी अप्लाई कर सकते हैं। और इस तरह की करीब सेवन कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आप देख पाएंगे जिस भी कैटेगरी पर आप क्लिक करेंगे आपको पता चल जाएगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट जरूरी हैं। जैसे कास्ट सर्टिफिकेट जरूरी है, इनकम सर्टिफिकेट जरूरी है। इनकम सर्टिफिकेट के अलावा डीएनटी, ईबीसी या फिर ओबीसी सर्टिफिकेट की भी जरूरत रहेगी। अगर आप सफाई कर्मचारी हैं, वेस्ट पिकिंग से रिलेटेड हैं, तो ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट भी जरूरी रहेगा इस केस में। तो ये कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट हैं जो एलिजिबिलिटी को प्रूव करने के लिए लगेंगे। इसके अलावा आप एफएक्यू पर यानी कि फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में देख सकते हैं कि किस तरह से PM DAKSH योजना का लाभ उठाया जा सकता है। सपोर्ट पर क्लिक करने पर आपको PM DAKSH का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर क्लिक करने से आपको यहाँ पिक करने पर ट्रेनिंग की सारी इंफॉर्मेशन और इंस्टीट्यूट के नेम मिल जाएंगे। यहाँ आप देख पा रहे हैं executive, product help, AutoCAD, KTR, data entry, beauty therapist जैसे तरह तरह के ट्रेनिंग यहाँ पर अवेलेबल है। साथ में यहाँ पर हर एक स्टेट से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन दिखाई दे रहा है और कितने घंटों की ट्रेनिंग होगी, ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी, यह भी यहाँ पर दिखाया गया है। और आप कैटेगरी वाइज यहाँ पर देख सकते हैं कि किस किस तरह की ट्रेनिंग यहाँ पर दी जा रही है। जैसे एनसीएस की ट्रेनिंग भी दी जा रही है, यहाँ डाटा एंट्री की ट्रेनिंग भी दी जा रही है, assistant electrician, AutoCAD, bamboo unit, beauty therapist, data entry operator, carpenter, केटिया के सर्टिफिकेट ट्रेनिंग प्रोग्राम यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। अब अप्लाई का प्रोसेस देख लेते हैं। अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है PM DAKSH पर, मेरा पिछला वीडियो आपने देखा हुआ है और उससे आपने अकाउंट बनाया हुआ है, तो आपको सिंपली लॉगिन पर क्लिक करना है यहाँ पर और अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा को एंटर करके आप लॉगिन करके ट्रेनिंग में अप्लाई कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। बट आप फर्स्ट टाइम आए हैं PM DAKSH के पोर्टल पर, तो आप कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कीजिएगा जो यहाँ पर दिया हुआ है। इस पर क्लिक करने पर आपको चार स्टेप में अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है और फिर आप ट्रेनिंग में अप्लाई कर सकते हैं या ट्रेनिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में आपको बेसिक डिटेल्स डालना होगी। बेसिक डिटेल में सबसे पहले आपको अपनी कैटेगरी चूज करना होगी। यहाँ S C, O B C, E B C, D N T, सफाई कर्मचारी, waste picker, transgender, manual scrubber की कास्ट यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। आप जिस भी कैटेगरी को चूज करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपका फॉर्म चेंज हो जाएगा। जैसे एससी कैटेगरी चेंज किया तो बाकी फॉर्म सभी का सेम रहेगा, जहां चेंजेस हो रहे हैं वो मैं आपको बता देता हूं।
ऐसी कैटेगरी में आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना होगा जो कि टू एमबी में हो। अगर आप ओबीसी कैटेगरी को चूज करते हैं तो यहाँ पर चेंज हो जाएगा फॉर्म। इन दो जगहों पर आपको अब इनकम सर्टिफिकेट और कैटेगरी सर्टिफिकेशन दोनों लगाना होंगे। ईबीसी कैटेगरी पिक करने पर आपको अब इनकम सर्टिफिकेट ही लगाना होगा। डीएनटी को क्लिक करने पर आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट लगाना होगा। सफाई कर्मचारी को अगर आप पिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पर ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेशन भी लगाना होगा जो कि आपको अपनी वर्क प्लेस से मिल जाएगा। उसका अगर आपको सैंपल देखना है तो आप इस पर पिक करेंगे तो यहाँ पर आपको हर तरह का फॉर्मेट हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। तो इसे भर करके आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन से साइन करवा के स्कैन करके अपलोड करना होगा। अगर वेस्ट पिकर पर क्लिक करते हैं तो भी आपको ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट लगाना होगा जो कि सैंपल सर्टिफिकेट यहाँ क्लिक करने से आपको मिल जाएगा। इसी तरह से ट्रांसजेंडर पिक करने पर आपको सर्टिफिकेट नंबर लिखना होगा और गेट डिटेल आपको यहाँ से मिल जाएगी। अब मैं बाकी के कॉमन चीजें जो बता देता हूँ आपको, जो सभी को लगाना ही है और टाइप करना है, वो है सबसे पहले आप कैटेगरी चूज करेंगे, उसके बाद अपना नाम लिखेंगे, मतलब जो भी ट्रेनिंग करना चाहते हैं उनका नाम यहाँ पूरा लिखना है, उनके फादर या हस्बैंड का यहाँ पर नाम लिखना है। डीओबी आप यहाँ टाइप भी कर सकते हैं या इस कैलेंडर ऑप्शन से चूज कर सकते हैं। इसके बाद आप जेंडर पिक करेंगे, यहाँ से स्टेट को आपको यहाँ से पिक करना है, हर तरह की स्टेट और सारी स्टेट आपको यहाँ मिल रही है। उसके बाद आप स्टेट की सिटीज को यहाँ पर पिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको आधार नंबर डालना बिल्कुल जरूरी है और काइंडली कंफर्म पर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको आपके एड्रेस का पिन कोड लिखना है, लोकेशन को यहाँ से चूज करना है। अगर गांव से बिलोंग करते हैं तो रूरल, अगर शहर से बिलोंग करते हैं तो अर्बन पिक करना है। अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको लिखना है। अगर कोई पर्टिकुलर एजुकेशन नहीं है तो नो फॉर्मल एजुकेशन पर पिक करना है। अप टू फिफ्थ क्लास आप पिक कर सकते हैं, एट्थ कर सकते हैं, ट्वेल्थ, टेंथ या ग्रेजुएशन डिप्लोमा आप पिक कर सकते हैं। उसके बाद जो भी सर्टिफिकेट यहाँ पर जरूरी है, जैसे अपलोड फोटो, तो चूज फाइल पर आप क्लिक करेंगे और जो फोटो आपको चूज करना है उसे चूज करके ओपन करने के बाद यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। ध्यान रखिए जो भी यहाँ पर फाइल साइज दिया है उसी साइज में आपको अपलोड करना जरूरी है। Do you have any active bank account, अगर बैंक अकाउंट है तो यस कीजिए, नहीं है तो फिर नो कर दीजिए। और आपका बैंक अकाउंट आधार से लिंक होना चाहिए, लिंक हो तो यस कीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर नो कर दीजिए। मोबाइल नंबर को यहाँ टाइप कीजिए, सेंड ओटीपी पर क्लिक कर दीजिए। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको एक बॉक्स में फिट करना होगा। इस तरह से आपके मोबाइल पर ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ टाइप करना है और वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई करते ही यहाँ नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन आ जाएगा। अब आप नेक्स्ट स्टेप पर पिक कीजिए। अब आपको यहाँ ट्रेनिंग डिटेल्स पिक करना है, जैसे आपको चूज करना है एक स्टेट जहां पर आप प्रशिक्षण लेना चाहते हैं। इसके बाद स्टेट से रिलेटेड डिस्ट्रिक्ट को आपको पिक करना है जहां पर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं। अब जैसे मैंने आपको सपोर्ट में सारी ट्रेनिंग बताई थी, तो आपको अब रिलेटेड जॉब रोल को यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। जैसे यहाँ पर दिखाई दे रही है ट्रेनिंग जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं, ऑटोकेड भी है, थ्री डी है, कैटिया है, सी है, एंटरप्रेन्योरशिप है, फैशन डिजाइनर है, पीएलसी प्रोग्रामिंग है, सेल्फ एम्प्लॉयर, टेलर वर्जन है, तो आप इनमें से किसी भी ट्रेनिंग को सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा जिन भी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जो भी ट्रेनिंग आपको दी जा रही होगी वो यहाँ पर शो हो जाएगा और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो अवेलेबल है वो भी यहाँ पर दिखाई देने लगेंगे, तो आपको यहाँ से उसे सिलेक्ट करना होगा। ऑटोमेटिकली यहाँ पर ड्यूरेशन आ जाएगा, आपको फीड करने की जरूरत नहीं है। जैसे मैंने यहाँ पर जो भी कोर्स को पिक किया है उससे रिलेटेड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आ गया और उससे रिलेटेड ड्यूरेशन 90 आवर भी यहाँ पर आ चुका है। अब आपको सेकेंड जॉब रोल भी अपना यहाँ पर पिक करना होगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ से पिक करने के बाद सेम एज आपको यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नाम मिल जाएगा, उसे पिक करने के बाद थोड़ी ही सेकेंड में आपको यहाँ पर उसका ड्यूरेशन भी मिल जाएगा। जब आप ये सारी वैल्यूज को पुट कर देंगे तो आप नेक्स्ट स्टेप पर पिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट स्टेप को पिक करते ही बैंक डिटेल पर आप आ चुके हैं, जो कि थर्ड स्टेप है, जरूरी है। ये इसीलिए मांगा जाता है जिससे आपको स्टाइफंड प्रोवाइड किया जा सके आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में। यहाँ पर बैंक अकाउंट होल्डर का नाम लिखना है, वो आपके फादर हो सकते हैं, आप खुद हो सकते हैं। बैंक का नाम लिखना है जिस बैंक में आपका अकाउंट है, जहां पर आपका बैंक अकाउंट है उस बैंक का ब्रांच नेम लिखना है। बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ टाइप करना होगा और उसका आईएफएससी कोड यहाँ टाइप करने के बाद आप कंफर्म कर दीजिएगा। कंफर्म करते ही आप फोर्थ स्टेप पर आ जाएंगे, फिनिश हो जाएगा और सक्सेस यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा, you have successfully signed up. दोस्तों सेम स्टेप को फॉलो करते हुए आप PM DAKSH ऐप या उमंग ऐप से भी अप्लाई कर सकते हैं। इन ट्रेनिंग के लिए या कोर्सेज के लिए आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। ये दोनों ऐप भी आपको प्ले स्टोर पर अवेलेबल हैं। अगर आपको देखना है कि उमंग ऐप या PM DAKSH से किस तरह से मोबाइल के थ्रू अप्लाई किया जा सकता है तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसमें पूरी प्रोसेस बताई गई है मोबाइल के थ्रू PM DAKSH में किस तरह से अप्लाई किया जा सकता है। अब जब आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखाई देगा कि सक्सेस हो चुका है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। तो इस तरह से आपका कंप्लीट रजिस्ट्रेशन हो जाता है PM DAKSH के लिए, किसी भी ट्रेनिंग या फिर किसी भी कोर्स के लिए। आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाता है और फिर आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पर ही आपको कॉन्टेक्ट किया जाएगा आगे की प्रोसेस के लिए। साथ में आपको लॉगिन के क्रेडेंशियल भी दे दिए जाएंगे जब आप वेरीफाई प्रोसेस से आगे निकल जाते हैं, क्योंकि आपने जो भी डॉक्यूमेंट को अपलोड किया है अब वो वेरीफाई प्रोसेस में चले गए हैं और PM DAKSH की टीम के द्वारा उसे वेरीफाई किया जाता है और वेरीफाई होने के बाद आपको कॉन्टेक्ट किया जाता है और उसी के बाद आपकी ट्रेनिंग प्रोसेस शुरू होती है। ये रजिस्ट्रेशन दोस्तों आज से ही शुरू हुए हैं, यानी कि 13 जुलाई से शुरू हुए हैं और काफी दिनों तक चलेंगे। तो उसके बाद ही, यानी कि कुछ दिनों के बाद या कुछ वीक के बाद ही आपको कॉन्टेक्ट किया जाएगा जब रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद। तो तब तक ध्यान रखिए कि आपके मोबाइल पर ही ये सारी डिटेल आएंगी, आपके ईमेल आईडी पर आएंगी और उसके बाद ही आपको आगे का प्रोसेस कंप्लीट करना होगा।
तो इसके बाद की प्रोसेस आपको मिल जाएगी आपके मोबाइल नंबर पर ही जब वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा नई नई अपडेट के लिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, सीखते रहिए। All the best, bye bye दोस्तों, टेक केयर।